हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार दोस्तों, अभी हम लोग आईआर के सेक्शन के अंतर्गत बातचीत करने वाले हैं रूस के राष्ट्रपति चुनाव के बारे में। आप सभी को पता है कि रूस में वर्तमान में व्लादिमीर पुतिन राष्ट्रपति के तौर पर काम कर रहे हैं। 15 से 17 मार्च तक यह चुनावी प्रक्रिया चलने वाली है। यदि रूसी संसद की संरचना को थोड़ा सा देखें तो काउंसिल ऑफ फेडरेशन और ड्यूमा के तौर पर इस संसद को देखा जा सकता है, जहां ड्यूमा जो है निचले सदन को इंगित करता है और काउंसिल ऑफ फेडरेशन उच्च सदन को इंगित करता है। दरअसल वर्ष 2000 से ही ये राष्ट्रपति पद को सुशोभित कर रहे हैं और 2008 में कुछ समय के लिए ये पद से हटे थे, लेकिन वर्ष 2012 से लगातार इन्होंने राष्ट्रपति का पद संभाला हुआ है। ध्यान रखिएगा कि उसी दौरान में इन्होंने राष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि को बढ़ाकर चार की जगह छः वर्ष कर दिया था और वर्ष 2021 में एक महत्वपूर्ण संविधान संशोधन के जरिए यह भी स्पष्ट करवा दिया था कि कोई भी व्यक्ति अपने संपूर्ण जीवन काल में अधिकतम दो बार राष्ट्रपति बन सकता है। और दोस्तों, यहाँ पर बड़ी बात यह है कि ये सारा जो संशोधन किया गया था मात्र एक जनमत संग्रह जैसी प्रक्रिया से किया गया था, जिसकी बाद में आलोचना भी की गई थी। अब यहाँ पर यदि हम इनके इक्वेशन को देखें तो आप इनकी तरकीब को समझ सकते हैं। दरअसल वर्ष 2024 यानी कि वर्तमान में जो वर्ष चल रहा है, यदि इससे छः साल तक यदि वो और अधिक राष्ट्रपति का पद संभालते हैं तो वर्ष 2030 तक निश्चित तौर पर ये राष्ट्रपति बने रहेंगे। और इसके बावजूद यदि वो अपना प्रभाव बनाए रखते हैं तो वर्ष 2030 से फिर से छः वर्ष तक ये राष्ट्रपति का पद संभाल सकेंगे, क्योंकि 2021 के संशोधन के आधार पर अधिकतम दो बार तो राष्ट्रपति बना ही जा सकता है और इस लिहाज से 2036 तक ये राष्ट्रपति का पद अपने नाम कर सकते हैं। लेकिन यदि आप पूछेंगे कि साहब पहले भी तो वो राष्ट्रपति थे तो क्या यह दो बार से ज़्यादा नहीं हो जाएगा? लेकिन यहाँ पर रोचक बात यह है कि जब वर्ष 2021 में उन्होंने राष्ट्रपति के पद से संबंधित संशोधन करवाया तो 2021 के पहले के जो भी राष्ट्रपति पद से संबंधित कार्यकाल की स्थितियां थी उसे बिल्कुल शून्य कर दिया और ये इनकी बहुत सोची समझी रणनीति के तौर पर देखा जा सकता है। आगे यदि हम लोग बात करें कि आखिर क्या व्लादिमीर पुतिन ही केवल इस बार के राष्ट्रपति चुनाव में खड़े हो रहे हैं, तो नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि इनके अलावा कुछ अन्य महत्वपूर्ण उम्मीदवारों के नाम हैं निकोलोई खरीतोनोव, लियोनिड स्लस्की और व्लादिस्लाव डावानकोव। ये तीनों भी उम्मीदवार के तौर पर खड़े हो रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पर एक बहुत रोचक तथ्य ये भी है कि Organisation for Security and Cooperation in Europe यानी कि यूरोप में सुरक्षा और सहयोग संगठन के नाम से जाने जाने वाला एक अंतर सरकारी संगठन जिसमें सत्तावन देश काम करते हैं और ये सभी देश मध्य एशिया, यूरोप और उत्तरी अमेरिका से जुड़े हुए हैं। इसे चुनाव सर्वेक्षक के तौर पर रूस के इस वर्तमान राष्ट्रपति चुनाव में आमंत्रण नहीं दिया गया है और यह अपने आप में एक क्वेश्चन मार्क क्रिएट करता है और इसकी पश्चिमी देशों और यूक्रेन जैसे देशों के द्वारा, यूरोप जैसे देशों के द्वारा आलोचना भी की जा रही है कि आखिर इसे क्यों आमंत्रण नहीं दिया गया। दरअसल आपको पता होना चाहिए कि यह जो ऑर्गेनाइजेशन है निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनावी प्रक्रिया का मूल्यांकन करता है और रूस को वर्तमान में यह भय सता रहा है कि यदि ये ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर चुनावी प्रक्रियाओं से संबंधित गतिविधियों को चेक करने के लिए आएगा तो निश्चित तौर पर यहाँ की स्थिति को वह और अधिक स्पष्ट तरीके से बताएगा, लोगों को जानकारी मिलेगी और दुनिया के स्तर पर हो सकता है कि रूसी चुनावी गतिविधियों की आलोचना की जाए। तो कुछ इन्हीं कारणों से इसे आमंत्रण नहीं दिया गया है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि वर्तमान में रूस में व्लादिमीर पुतिन के संदर्भ में क्या कुछ संभावनाएं देखी जा रही हैं तो उसे आप इस आंकड़े से समझ सकते हैं, जिसमें एक बार सवाल पूछा गया था कि क्या यूक्रेन पर जो रूसी सैन्य कार्रवाई की गई है उसका समर्थन वहां की जनता कर रही है, तो बहुत बड़ी संख्या में वहां की जनता ने इसके हाँ में अपना उत्तर दिया था और निश्चित तौर पर इससे यह स्पष्ट हो रहा है कि रूसी जनता में कहीं ना कहीं व्लादिमीर पुतिन के प्रति एक जो पॉजिटिव एटीट्यूड है या पॉजिटिव जो एक इंटेंशन है वो बना हुआ है और यह निश्चित तौर पर चुनाव में व्लादिमीर पुतिन के लिए एक लाभकारी पक्ष साबित होने वाला है। इसके अलावा दोस्तों ध्यान रखिएगा कि पुतिन को यदि हम नंबर के माध्यम से आंकें तो निश्चित तौर पर वर्ष 2014 के बाद से इन्होंने यूक्रेन के इन पांच हिस्सों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया है, जिसमें लुहांस्क, डोनेस्क, ज़ेपोरिजिया और खेरसॉन और क्रीमिया जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्र शामिल हैं। इनको अभी मैं आगे मैप में स्पष्ट तौर पर दिखा भी दूंगा। इसके अलावा रूस ने यूक्रेन में लगभग अभी तक छः लाख सत्रह हज़ार सैनिकों की तैनाती करवाई है। इसके अलावा हम यह भी जानते हैं कि अभी तक वे राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री के तौर पर 24 वर्ष तक किसी न किसी रूप में शक्ति पर अपना नियंत्रण स्थापित कर चुके हैं और साथ ही 16% रूस की इंटरेस्ट रेट की बढ़ोतरी में भी उनकी भूमिका देखी जा सकती है। यदि हम लोग इस पूरी व्यवस्था के संदर्भ में बातचीत करें कि आखिर यूक्रेन इस पूरे चुनावी प्रक्रिया को लेकर के क्या कुछ गतिविधियां अपना रहा है, क्या कुछ उसका अपना अभिमत है, दोस्तों ध्यान रखिएगा कि यहाँ जो ये पांच क्षेत्र हैं, लुहांस्क, डोनेस्क, ज़ेपोरिजिया, खेरसॉन और क्रीमिया, इन पांचों क्षेत्रों में रूस के द्वारा चुनावी गतिविधियाँ अपनाई जा रही हैं, जिसको लेकर के यूक्रेन ने कड़ी प्रतिक्रिया दर्शाई है और इसने यहाँ तक कहा है कि यह कदापि हम सहन नहीं कर सकते कि आप अब मेरे क्षेत्र में आप चुनावी प्रक्रिया को अंजाम देने वाले हैं। आगे यदि हम बात करें तो पुतिन के संदर्भ में यदि हम देखें तो पुतिन ने इस पूरी व्यवस्था को अपने लिए एक विजय के तौर पर देखा है।
दरअसल रूसी अर्थव्यवस्था को देखा जाए तो अनाज के क्षेत्र में रूस में आत्मनिर्भरता की स्थिति देखी जा रही है। तेल और गैस मित्र देशों को बड़े पैमाने पर निर्यात किया जा रहा है। जॉर्जिया, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान से आयात की स्थिति है और साथ ही स्वयंसेवी सैनिकों को बड़ी मात्रा में भुगतान किया जा रहा है। साथ ही आईएमएफ के द्वारा दिए गए आंकड़ों की बात करें तो रूस की स्थिति और बेहतर से बेहतर होती दिख रही है, क्योंकि बताया जा रहा है कि 2024 के अनुमान के अनुसार 2.6% की अभिवृद्धि इसकी आर्थिक समृद्धि के स्तर पर देखी जा रही है और मुद्रास्फीति की तुलना में जो बेरोज़गारी है वह कम हुई है। रूसी वस्तुओं और चीनी वस्तुओं की मांग में बढ़ी है और इसके साथ ही हमें यह भी समझने की आवश्यकता है कि जो भारत और चीन के साथ रूसी तेल का निर्यात है वह बहुत अधिक बढ़ा है बीते कुछ समय में। चलिए आगे हम लोग और बात कर लेते हैं कि आखिर भारत में भी रूसी प्रेसिडेंशियल इलेक्शन को लेकर के क्या कुछ गतिविधि देखी जा रही है। दरअसल यहाँ पर केरल में रूसी प्रेसिडेंशियल इलेक्शन को लेकर करके भी वहाँ पर जो भी रूसी जनता रह रही है उनके द्वारा मतदान किया गया है। इसके अलावा दिल्ली, चेन्नई, मुंबई, कोलकाता, गोवा, कुडमकोलम जैसे शहरों में भी जो रूसी प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए गतिविधियाँ अपनाई जाने की पहल की गई थी, इसमें भी हमने सक्रियता देखी है। लेकिन यहाँ पर चिंता वाली बात यह है कि यूक्रेन के जस्ट बगल में मोल्दोवा में भी रूस ने चुनावी प्रक्रिया को लेकर के, के कुछ गतिविधियाँ अपनाई थी, जिसको लेकर के मोल्दोवा ने अपना विरोध जताया है और उसने ट्रांसनिस्ट्रिया नामक जगह पर जो चुनावी गतिविधि को अंजाम देने की बात रूस के द्वारा की गई थी, इसको लेकर करके कहा है कि ये हम यहाँ पर एक से अधिक मतदान केंद्र स्थापित नहीं करने देंगे और इसका हम विरोध करते हैं। अब हम लोग इस कंटेक्स्ट में बात करें कि आखिर रूस के राष्ट्रपति चुनाव में व्लादिमीर पुतिन की जीत के बाद की क्या कुछ संभावनाएं देखी जा सकती हैं। यूक्रेन के विरुद्ध युद्ध जारी रखा जा सकता है, साथ ही और अधिक दबावपूर्ण नीति अपनाई जा सकती है। नाटो को लेकर भय नहीं होगा अब रूस को, क्योंकि नाटो को लेकर उसने कहा है कि भाई यह केवल एक पेपर टाइगर के तौर पर ही है, यह बहुत अधिक अपनी भूमिका नहीं निभा सकता है और इसलिए हमें इससे कोई एज सच डरने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एल जी बी टी क्यू को लेकर के रूस के द्वारा बीते दिनों जिस तरीके से नीति अपनाई गई थी और उसको एकदम दरकिनार किया गया था इस समुदाय को, इसे आगे भी नुकसान उठाना पड़ सकता है। भारत के साथ संबंध की बात करें तो यह और अधिक मजबूत हो सकता है। बहुपक्षीय स्तर पर सहयोग जारी रह सकता है, जैसे कि व्यापार, कूटनीति, हथियार खरीद के स्तर पर भारत को और सकारात्मक रुझान मिल सकते हैं। तो इन तमाम गतिविधियों को हमने अभी देखा कि आखिर रूस के राष्ट्रपति चुनाव को लेकर के क्या वर्तमान में स्थिति देखी जा रही है, किस तरीके से रूस के राष्ट्रपति के तौर पर फिर से व्लादिमीर पुतिन अपना नियंत्रण स्थापित कर लेंगे और यह निश्चित तौर पर उनके लिए एक बड़ी जीत साबित होगी। आगे हम लोग बातचीत कर लेते हैं कि पी टू आई बैच में यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो निश्चित तौर पर दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल करते हुए मात्र तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। 20 मार्च से शुरू होने वाली सुबह आठ बजे से ये कक्षाएं आपके लिए निश्चित तौर पर फ़ायदेमंद होने वाली हैं। जीएस के इस कंप्लीट हिंदी बैच को अवेल करने के लिए आप आज ही इनरोल कीजिए। और यदि आप मुझसे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो मेरा ये टेलीग्राम आईडी है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही आपका कोई सवाल है तो आप मुझे इस मेल आईडी पर ज़रूर मेल कीजिएगा। और यदि आपका कोई भी अन्य डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर, ऑल द बेस्ट.
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.